अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सुहेब, हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है कि सीलिंग को पेंट करने का सही तरीक़ाकार क्या है। तो आज मैं आप लोगों को सीलिंग को पेंट करने का तरीक़ाकार बताऊंगा, जिससे आप लोगों की सीलिंग बहुत ही साफ़ सुथरी, नीट एंड क्लीन, उसके कॉर्नर्स हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त नज़र आएंगे और आप लोगों की जो सीलिंग की छत है वो बहुत ही ज़बरदस्त लुक देगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को सीलिंग को पेंट करने के जो स्टेप्स हैं वो बताते हैं, ताकि आप लोग भी अपने पेंट मास्टर से बड़े अच्छे तरीके से सीलिंग करवा सकें। तो सीलिंग करने के बाद सबसे पहला स्टेप है जो वो आप लोगों ने सीलिंग को रेगमार लगाना है अच्छा सा, ताकि उसके ऊपर जो प्लास्टर ऑफ पेरिस सीलिंग का पेस्ट है जो वो जमा हो या कोई भी चीज़ जो सीलिंग पे लगी हो वो अच्छे तरीके से उतर जाए। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है जो वो आप लोगों ने एक कोट लगाना है पेंट का सीलिंग को, कोई भी वाइट कलर का अमूमन सीलिंग को पेंट होता है तो एक कोट लगाना है। एक कोट लगाने के बाद आप लोगों ने मरम्मतें लगानी है। तो अभी ये कोट लगाने के बाद मरम्मतों का जो सिस्टम है वो चल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस साइड पे भी डिफरेंट मरम्मतें लगी हुई हैं, जहाँ पे डलक हो, सीलिंग का कोई सुराख हो, कहीं से कॉर्नर जो भुरा हुआ हो या कॉर्नर सही ना हो, वो मरम्मत में आप लोग उसको, जो आप लोगों का पेंट मास्टर है, सीलिंग में जो कमी बेशी रह जाती है वो पेंट मास्टर उसको मरम्मत में कवर करता है, यानी कि कोई भी पॉइंट सीलिंग का रह जाता है, कोई सुराख छोटा मोटा या कहीं पे डलक है तो वो मरम्मत में फिलिंग में अच्छे तरीके से कवर हो जाए। इस तरह पहला कोट लगाने के बाद, मरम्मत करने के बाद आप लोगों ने ऊपर रेग मार चलाना है। रेग मार यानी कि अच्छे तरीके से ये जो मरम्मतें वगैरह हैं इसको रेग मार करके आप लोगों ने नीट एंड क्लीन कर लेना है। और नीट एंड क्लीन करने के बाद आप लोगों ने एक कोट फिर लगाना है, ताकि जो ये मरम्मतें हैं जो नज़र आएंगी वो बिल्कुल आप लोगों को नज़र आना छुप जाएं, ताकि इसके ऊपर जो कोट है वो लग जाएगा, एक पेंट का कोट, तो मरम्मतें भी नज़र नहीं आएंगी। इसके बाद आप लोगों ने छत के ऊपर फिलिंग करनी है। मज़ीद अच्छी फिलिंग जो हम दीवारों पे करते हैं वो फिलिंग करनी है। मरम्मतों के ऊपर कोट आप रेगमार चला के कोट लगा के लोग तैयारी कर देते हैं तो छत तैयार हो जाती है। इस तरह नहीं, आप लोगों ने छत के ऊपर भी फिलिंग लगानी है। सीलिंग पे फिलिंग आप लोगों ने ज़रूर लगानी है। मरम्मत लगाने के बाद रेगमार चलाना है और रेगमार चलाने के बाद कोट लगाना है एक, उसके बाद फिर आप लोगों ने फिलिंग करनी है। फिलिंग करने के बाद अच्छे तरीके से रेगमार चला के आप लोगों ने तैयारी कर लेनी है पेंट की। फिलिंग के बाद फ़ाइनल आप लोगों की जो तैयारी है वो होती है पेंट की, जिस पे दो कोट आप लगाएंगे तो आप लोगों की जो छत है वो बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हो जाएगी। तो ये जब सारे डिज़ाइन इंशाल्लाह रेडी होते हैं तैयार होके, तो आप लोगों को मुकम्मल डिज़ाइन इसमें जब रूप लाइट वगैरह भी लग जाएगी तो एक मुकम्मल इसका आप लोगों को विज़िट करवाएंगे सारे सीलिंग डिज़ाइंस का। तो दीवार पे भी आप लोगों को सीलिंग का अपना सॉरी पेंट का तरीकाकार बताता चलूँ। दीवार पे भी पेंट करने का तरीकाकार यही है, प्लस्तर के ऊपर अच्छे तरीके से रेगमार चलाना है आप लोगों ने, मोटा जो रेग चालीस नंबर में रेगमार होता है वो चलाना है। रेगमार चलाने के बाद आप लोगों ने फिलिंग करनी है। फिलिंग करने के बाद उसके ऊपर फिर रेगमार लगाना है। रेगमार लगाने के बाद आप लोग अपनी तैयारी कर सकते हैं। ये एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका ये मज़ीद अच्छा रिज़ल्ट लेने के लिए अपना आप लोग प्लस्तर के ऊपर रेगमार चलाएँ, रेगमार चला के ऊपर प्राइमर का कोट लगाएँ। प्राइमर लगा के ऊपर जब आप फिलिंग करेंगे तो आप लोगों की जो दीवार है वो बहुत ही ज़बरदस्त नीट एंड क्लीन निकलेगी। फिलिंग करने के बाद रेगमार लगाएं और आप अपनी तैयारी कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। फिलिंग का आप लोगों को बता दूं, फिलिंग आप किसी भी अच्छी कंपनी की इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्लैक हॉर्स, कोई भी जो आप लोगों के बजट के मुताबिक हो आप लोग फिलिंग कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।